हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बनाने वाली हूँ नींबू और हरी मिर्च का बहुत ही तीखा और चटपटा सा अचार, जो किसी भी खाने को स्वाद को दो गुना बढ़ा देता है। इसे हमारे यहाँ मिर्चौनी के नाम से जाना जाता है। तो चलिए इस टेस्टी सा अचार को बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैं यहाँ पर ली हूँ दस नींबू, थोड़ी सी ताज़ी हरी मिर्च, जिसे हमने पानी में अच्छी तरह से धोकर इसे सूखे कपड़े से पोंछ लिया है। सबसे पहले हम हरी मिर्च के डंठल को तोड़ लेंगे। जो मिर्च थोड़ी सी लाल हो चुकी है, इसे आप निकाल दें। यहाँ पर हमने सभी हरी मिर्च के डंठल को तोड़ लिया है। अब हम हरी मिर्च में चीरा लगाएँगे। मिर्च के आधे हिस्से तक ही हमें चीरा लगाना है। इसी तरह से हम सभी हरी मिर्च में चीरा लगाकर तैयार कर लेंगे। यह नींबू और हरी मिर्च का अचार जो है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसे आप रोटी, चावल, पूरी, पराठे, समोसे किसी के भी साथ खा सकते हैं। गाँव में लोग तो इसे भुजा और सतुआ के साथ काफ़ी पसंद करते हैं। यहाँ पर हमने सभी हरी मिर्च में चीरा लगा लिया है। अब हम नींबू को दो हिस्सों में काट लेंगे। यहाँ पर हमें सभी नींबू को दो हिस्सों में काट लेना है। यहाँ पर आप किसी भी तरह का खट्टा नींबू ले सकते हैं। यहाँ पर हमने सभी नींबू को दो हिस्सों में काट लिया है। अब मैं यहाँ पर एक बड़ा सा बाउल ली हूँ। आप जो भी बर्तन का इस्तेमाल करें, बर्तन आपका एकदम सूखा होना चाहिए। अब हम इसमें नींबू को निचोड़ेंगे। यहाँ पर हमें सभी नींबू को निचोड़ लेना है। अरे नींबू निचोड़ने के बाद आप नींबू को छिलकों को फेंके नहीं। इसका इस्तेमाल आप होम मेड किचन क्लीनर बनाने में कर सकते हैं। आप इसका वीडियो मेरे चैनल पर देख सकते हैं। यहाँ पर हमने सभी नींबू को निचोड़ लिया है। यहाँ पर मैं एक गिलास ली हूँ और यहीं पर मैं एक छन्नी ली हूँ। छन्नी एकदम महीन वाला लीजिएगा। अब इसमें हम नींबू के रस को छान लेंगे। यहाँ पर हमें सारे नींबू के रस को छन्नी में छान लेना है। यहाँ पर हमने सभी नींबू के रस को छन्नी में छान लिया है। जो पल्प छन्नी में रह गए हैं, उसे हम चम्मच की मदद से दबा दबा कर जो एक्स्ट्रा रस नींबू का है, उससे हम छान लेंगे। यहाँ पर मैं एक कांच का जार ली हूँ। जार हमारा जो है एकदम सूखा एवं साफ होना चाहिए। अब इसमें हम नींबू के रस को डालेंगे। यहाँ पर हमें सारे नींबू के रस को जार में डाल देना है। यहाँ पर हमने सारे नींबू के रस को जार में डाल दिया है। अब यहीं पर डालेंगे एक चम्मच अजवाइन। अजवाइन को हाथों से क्रश कर कर डालिएगा।
अजवाइन का टेस्ट अचार में बहुत ही अच्छा आता है, तो अजवाइन ज़रूर डालिएगा। अब यहीं पर डालेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी की मात्रा थोड़ा ज़्यादा ही रखिएगा। हल्दी डालने से अचार का कलर बहुत ही अच्छा आता है। अब यहीं पर डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। अब हम सभी चीज़ों को अच्छी तरह से चम्मच से मिक्स कर लेंगे। अचार में हल्दी डालने से अचार का कलर तो आता ही है, साथ ही हल्दी एंटीबायोटिक का काम करती है। यह अचार को ख़राब होने से बचाती है। अब हम सारे हरी मिर्च को नींबू के रस में डाल देंगे। आप यहाँ पर अदरक को लंबे लंबे पीसेस में काट कर भी डाल सकते हैं। अदरक डालकर भी अचार बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। अब हम चम्मच से सभी चीज़ों को एक बार मिला लेंगे। ध्यान रहे नींबू का रस मिर्ची के ऊपर तक रहे ताकि मिर्ची बड़ी आसानी से पक जाए। अब हम एक कॉटन का कपड़ा लेंगे। जार के मुंह को हम कॉटन के कपड़ा से ढक कर उसके ऊपर हम रबड़ लगा देंगे। अब इसे हम दो दिन के लिए धूप में रख देंगे ताकि ये अच्छे से पक जाए और ज़्यादा दिन तक चले। एक दिन बाद मैं आपको दिखा रही हूँ, हमारे मिर्ची का जो कलर है वह पहले से चेंज हो चुका है। अब इसे हम फिर से धूप में रख देंगे। दो दिन बाद आप देख सकते हैं चटपटी तीखी नींबू वाली मिर्ची अचार हमारा बनकर तैयार है। जब यह मिर्ची अचार पक जाती है तब मिर्ची का कलर हरा से इस तरीके का कलर हो जाता है। इस अचार को आप एक सप्ते तक धूप दिखा दे, इससे नींबू का रस हमारा अच्छे से पक जाएगा और अचार हमारा लंबे समय तक चलेगा, ख़राब नहीं होगा। जब मिर्च ख़त्म हो जाए तो बचे हुए नींबू के रस में फिर से हरी मिर्च डालकर इसे धूप में पका ले तो हमारा फिर से हरी मिर्च का अचार बनकर तैयार हो जाएगा। nimbu aur hari mirch की तीखी चटपटी मिर्चौनी हमारी बनकर तैयार है। यह बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आपको हमारा मिर्चौनी बनाने का तरीका कैसा लगा कमेंट के ज़रिए अपने सुझाव ज़रूर दें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।